Hello student, super star classes में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जैव विकास को कवर करेंगे। चलिए स्टूडेंट, बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैव विकास क्या है? जैव विकास एक सतत चलने वाली अत्यंत धीमी प्रक्रिया है जो हजारों लाखों वर्षों से पूर्ण होती आ रही है। कहने का मीन्स इनका यह है, जैव विकास क्या है? तो जैव विकास की सबसे अच्छी डिफिनीशन की अगर बात करें तो एक एक डिफिनीशन हम आपको देते हैं। धीमी गति से होने वाला वह क्रमिक परिवर्तन जो प्राचीन काल के सरल जीवों से आधुनिक काल के जटिल जीवों की उत्पत्ति हुई। कहने का मीन्स क्या है कि जो हमारी पृथ्वी पर जैव विकास हुआ है वो किन जीवों से हुआ है, तो आपके सिंपल जीवों से, यानी कहने का मतलब क्या है, सिंपल यानी कि सरल जीवों से। आज जैसा जै आज पृथ्वी पर जैसे जीव जंतु हमें दिखाई दे रहे हैं, कहने का मतलब आज जितने भी जीव जंतु हैं सब जटिल संरचना वाले हैं। जबकि पृथ्वी की जब शुरुआत हुई थी और इस पर जब जीवन की शुरुआत हुई थी तो उस समय एक कोशिका के बने हुए सिंपल या सरल संरचना के जीव थे, और उन सरल संरचना जीवों से आज आधुनिक काल के जटिल जीवों की उत्पत्ति को हम क्या बोलते हैं, जैव विकास। तो कहने का मीन्स हमारा स्टूडेंट्स यहाँ पर यह है कि जैव विकास जो होता है वो धीमी गति से अत्यंत धीमी प्रक्रिया है और लाखों करोड़ों अरबों वर्ष के उपरांत आज जटिल जीवों की उत्पत्ति इस पृथ्वी पर हुई है। क्योंकि हमारी पृथ्वी की जो उत्पत्ति हुई थी लगभग लगभग पाँच हज़ार अरब नहीं पाँच अरब वर्ष पूर्व हुई थी, और इस पर जीवन की शुरुआत जो हुई है वो लगभग साढ़े तीन अरब वर्ष पूर्व हुई। और सबसे पहला जो जीव पृथ्वी पर उत्पन्न हुए थे तो वो समुद्री थे, और समुद्री कौन से थे तो आपके पैरामीशियम, यूग्लीना, आपके और कह सकते हैं अमीबा टाइप के जीव थे। और ये कैसे थे, सिंपल संरचना के थे और यूकैरियोटिक थे। लेकिन ये कहा जा सकता है कि ये सर्वप्रथम उत्पन्न होने वाले जीव थे जो कि कहाँ से, समुद्र से। तो सरल जीवों से जटिल जीवों की उत्पत्ति को हम क्या कह सकते हैं, जैव विकास। लेकिन इस प्रक्रिया में बहुत बड़ा समय लगा है इस प्रक्रिया को संपन्न होने में। आज जो जैव विविधता हमारी दुनिया में दिखती है, संसार में दिखती है, तरह तरह के जीव जंतु हम लोग जो देखते हैं, एक से बड़े, यानी दुनिया का सबसे विशालतम जीव व्हेल से लेकर आप छोटे से छोटे जीव की अगर बात कर लो, चींटी हो गया आपका, या अदर दूसरे जीवों की बात कर लो तो आपके जैसे जीवाणु हो गए, तो इन जीवों से लेकर और आज विशालकाय जीव स्तनधारी जैसे कि आप हाथी की ले लो, तो ये जो विकास क्रम की प्रक्रिया हुई है ये लाख लाखों करोड़ों वर्ष के बाद हुई है। कहने का मतलब सतत विकास हुआ है पृथ्वी पर और हजारों लाखों वर्षों में अत्यंत धीमी प्रक्रिया के अंतर्गत आज नए जीवों को हम लोग देख सकते हैं। इसी प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, जैव विकास। तो हम ये कह सकते हैं सरल जीवों से जटिल जीवों की उत्पत्ति को हम क्या बोलते हैं, जैव विकास। तो एक बार परिभाषा को हम फिर रिवाइज करते हैं, यानी प्राचीन काल के सरल जीव और आज के कैसे जीव, आपके जटिल जीव। और इस प्रक्रिया को संपन्न होने में करोड़ों वर्ष लगे हैं और ये अत्यंत धीमी प्रक्रिया है, इसी को हम क्या बोलते हैं, जैव विकास। चलिए of organic evolution, organic evolution के प्रमाण कौन-कौन से हैं उनकी हम चर्चा करेंगे आज के इस प्रश्न में, और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक सही है आपका जैव विकास। चलिए तो सबसे पहला हम जो प्रमाण देते हैं एविडेंसेस ऑफ फॉसिल्स, यानी कहने का मीन्स है जीवाश्म से प्रमाण। फिर आपका सेकंड क्या है, संयोजी कड़ियों से प्रमाण। संयोजी कड़ियाँ कौन सी आपकी, तो एविडेंसेस ऑफ कनेक्टिव लिंक्स। फिर हम नेक्स्ट बात जो करेंगे आपके जैव विकास से अवशेषी अंगों से प्रमाण, तो एविडेंसेस ऑफ वेस्टिजियल ऑर्गन्स। फिर आपका क्या है, एविडेंसेस ऑफ समजात और समवृत्ति अंग, कहने का मतलब होमोलोगस एंड एनालोगस ऑर्गन्स है इनकी, इनसे जो प्रमाण हैं। और हम नेक्स्ट इसी क्रम में अगर बात करते हैं तो भौतिकी से प्रमाण, और साथ ही साथ आप हम लोग जैव कारकी से, कारकी से भी प्रमाण, और, और भी जो अगर बात करते हैं तो एविडेंसेस ऑफ एटेविज्म यानी पूर्वजता से प्रमाण, और रस-, अ, कह सकते हैं और भौगोलिक पृथक्करण से भी प्रमाण, तो एविडेंसेस ऑफ जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन। तो ऐसे बहुत सारे प्रमाण जैव विकास से हैं। तो कौन-कौन से हम लोगों ने प्रकाश पढ़े यहाँ पर, जीवाश्म से प्रमाण, संयोजी कड़ियों से प्रमाण, अवशेषी अंगों से प्रमाण, और सम-, समजाता समवृत्ति अंगों से प्रमाण, और आपका क्या है इसी में, आपका इसी में है भौतिकी से प्रमाण, शरीर क्रिया विज्ञान से प्रमाण, और साथ ही साथ हमने पढ़ा पूर्वजता से, मतलब पूर्वजता से प्रमाण। तो एक बहुत सारे टाइप हैं, भौगोलिक पृथक्करण से भी प्रमाण। तो इन प्रमाणों की हम लोग इस प्रश्न में चर्चा करेंगे और मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट आपकी बोर्ड एग्जाम के लिए ये प्रश्न है। चलिए हम इस प्रश्न की, इस प्रश्न को डिस्कस करते हैं। तो आइए हम इस पेज पर बात करते हैं। जो फर्स्ट हेडिंग है आपकी क्या, एविडेंसेस ऑफ फॉसिल्स यानी जीवाश्म से प्रमाण। तो जीवाश्म की अगर हम बात करते हैं तो जीवाश्म क्या है, पूर्व काल में जो जीव पृथ्वी पर फले फूले और किसी कारणवश पृथ्वी के अंदर दबकर सुरक्षित हो गए, तो ऐसा पर कोई ठप्पा चिन्ह या वहाँ पर हमें हड्डियाँ जो प्राप्त होती हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, जीवाश्म कहा जाता है, या इसी को अंग्रेजी में हम क्या बोलते हैं, फॉसिल्स क्या बोलते हैं। तो पूर्व काल में जो जीव फले फूले पृथ्वी पर और किसी कारणवश पृथ्वी के अंदर दबकर सुरक्षित हो गए उन्हें हम क्या कहते हैं, फॉसिल्स। और जीवाश्मों का अध्ययन किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है, तो जीवाश्म विज्ञान के अंतर्गत किया जाता है। और जो पेड़ पौधों का, पेड़ पौधों के जीवाश्म होते हैं पैलियोबॉटनी के अंतर्गत उन्हें अध्ययन किया जाता है। और आप लोग जानते होंगे बीरबल साहनी जो हैं तो जीवाश्म विज्ञान के पिता हैं। कौन? जीवाश्म विज्ञान के पिता बीरबल साहनी है। और इनका लखनऊ में एक इंस्टीट्यूट है जिसने सबसे अच्छा एग्जाम्पल्स जो आपने देखा होगा आर्क्योप्टेरिक्स का।
आप लोगों ने सुना होगा आर्क्योप्टेरिक्स मतलब पृथ्वी पर मिला हुआ, मतलब ये चौदह करोड़ वर्ष पुराना जीव था और इसकी खोज जो की थी एंड्रियास वैगनर ने की थी और इसे जो निकाला गया था तो ये एक चट्टान से इसको निकाला गया था जर्मनी की। और यहाँ पर अगर सबसे बड़ी और अच्छी बात करते हैं, जो आर्क्योप्टेरिक्स को कहा जाता है सरीसृप और पक्षियों के बीच की संयोजी कड़ी भी कहा जाता है। कहने का मतलब इस जीव में ये जो पक्षी था, इसके पक्षी के चोंच में दांत थे और सरीसृप की तरह पूंछ जो थी उसमें हड्डियाँ पाई गई थी। तो ये एक जीवाश्म के रूप में एक कौवे के आकार का पक्षी था और ये पृथ्वी पर ऐसा पक्षी था जिसके चोंच में दांत थे। और ये किसका एग्जाम्पल्स है? आर्क्योप्टेरिक्स। तो आपका आंसर होगा आर्क्योप्टेरिक्स किसका एग्जाम्पल है? तो जीवाश्म यानी एविडेंस, यानी इससे ये पता चलता है। लेकिन आर्क्योप्टेरिक्स किस काल में ये विकसित हुए थे? तो ये विकसित हुए थे आपके जुरेसिक काल में। किसमें? मीसोजोइक के जुरेसिक काल में डेवलपमेंट इनका हुआ था। और आप एक जीव की अगर और बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो आप लोगों ने सुना होगा डायनासोर्स। हमारी पृथ्वी पर सबसे बड़े जीव कभी रहे डायनासोर्स। उनका आकार और प्रकार कितना बड़ा था, शायद ये कल्पना मात्र हमको लगेगा, क्योंकि इस तरह का कोई भी जीव हमारी पृथ्वी पर आज नहीं दिखता है। किसके जैसा? डायनासोर्स के जैसा, क्योंकि ये कितने कितने तीस से पैंतीस मीटर लंबे थे और इनका जो वेट था वो लगभग 150 टन के आसपास था, जो अपने आप में बहुत भारी थे, विशालकाय जीव थे। और एक सबसे बड़ी विशेषता इनकी क्या थी, तो ये थी कि ये इन जीवों का जो प्रादुर्भाव था, कहने का मतलब ये जल, स्थल और वायु में उड़ने वाले, यानी तीनों प्रकार के ये थे। वायु में भी उड़ते थे, जल में भी रहते थे और साथ ही साथ स्थल पर भी भागते दौड़ते थे। और मांसाहारी, शाकाहारी, ये हर प्रकार के जीव थे। और डायनासोर्स का जुरेसिक काल में एक बहुत बड़ा, मतलब ये जुरेसिक काल में सर्वाधिक विकसित हुए। और मीसोजोइक के अंत होते होते यानी चौदह पंद्रह करोड़ वर्ष पूर्व इनका क्या हो गया, ये हमारी पृथ्वी से विलुप्त हो गए। उनकी पूरी प्रजाति ही इस पृथ्वी से विलुप्त हो गई। आज हमें उनके क्या मिलती हैं, हड्डियाँ मिलती हैं, जिससे ये पता चलता है ये जीव हमारी पृथ्वी पर चला और फिरा और घूमा। उस, उस बात से ये पुष्टि होती है कि ये भी जीव हमारी पृथ्वी पर कभी विकसित हुआ था। जिस तरीके से आर्क्योप्टेरिक्स के विषय में जानकारी मिलती है तो जीवाश्म के माध्यम से जानकारी मिलती है, जबकि दोनों ही जीव हमारी पृथ्वी पर नहीं है। तो कहने का मतलब हमारा ये है कि jivashm se Parman, अब आप लोग समझ गए होंगे कि हमारी पृथ्वी पर कुछ ऐसे भी जीव उत्पन्न हुए थे जो पूर्व काल में फले फूले, विकसित हुए और किसी कारणवश या उन मरने के बाद वो दबकर सुरक्षित हो गए। उनके चिन्ह या ठप्पे या मतलब कह सकते हैं उनकी हड्डियाँ जो प्राप्त होती है उनसे ये प्रूफ होता है कि ये हमारे ये पृथ्वी पर थे। तो उन जीवाश्म से भी प्रमाण मिलता है और इस बात की पुष्टि होती है कि जैव विकास में इनका बहुत बड़ा महत्वपूर्ण मतलब स्थान है और इससे हमारे पूर्वज जो जीव जातियाँ हैं उनके विकास क्रम का पता चलता है। सेकंड आपका evidences of connective links. Evidences of connective links क्या है, कहने का मतलब क्या है हमारा, संयोजी कड़ियों से क्या क्या प्रमाण आपको पता चलते हैं। तो आप लोग यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे करेंगे संयोजी कड़ियों को। तो सेकेंड जो प्रमाण है आपके एविडेंसेस ऑफ कनेक्टिव लिंक्स। तो हमारी पृथ्वी पर कुछ ऐसे भी जीव उत्पन्न हुए जो जिन जीवों में दो जीवों के आ, मतलब लक्षण पाए जाते थे। कहने का मतलब ऐसा जीव जो दो जीवों के मध्य के बीच की संयोजी कड़ी हो, उसे हम क्या बोलते हैं, संयोजी कड़ी। अगर हम बात कर लेते हैं वायरस की, तो वायरस एक ऐसा जीव है हमारे पृथ्वी का जो जीवित और अजीवित के मध्य की संयोजी कड़ी है। कहने का मतलब क्या है, वायरस, वैसे तो वायरस पहली वायरस पृथ्वी का सबसे पहला जीव माना जाता है, लेकिन ये किसी भी कोशिकीय अवस्था में नहीं पहुंच सका। कौन? विषाणु। तो विषाणु एक ऐसा जीव है पृथ्वी का जो किसी भी कोशिकीय अवस्था में नहीं पहुंच सका। ये कैसा है? ए सेलुलर है। और साथ ही साथ ये कैसे बने होते हैं? न्यूक्लिक और प्रोटीन के बने हुए होते हैं। कौन? तो आपके विषाणु। और इन्हें कहा जाता है जीवित और जीवित के मध्य की संयोजी कड़ी। और इससे ये पता चलता है कि विषाणुओं से आ, मतलब जीवित और अजीवित दोनों के जीवों का विकास हुआ। तो आप लोग समझे होंगे संयोजी कड़ी में किसका, विषाणु का एग्जाम्पल। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं इसी में। तो आप लोग बड़े अच्छे से जानते होंगे युगलीना को, क्योंकि हम लोगों ने पहले ही डिस्कस किया था पृथ्वी पर सबसे पहले कौन से जीव आए। तो आप लोग जानते होंगे बड़े अच्छे से कि अमीबा पैरामीशियम युगलीना, और ये समुद्र में भी उत्पन्न हुए थे। तो यहाँ पर अगर बात की जाए युगलीना की, तो युगलीना दो जीवों के मध्य की संयोजी कड़ी है। किसके मध्य की? तो यानी जंतु जगत और पादप दोनों के मध्य की संयोजी कड़ी है। इसीलिए इसको कनेक्टिव लिंक किसके बीच की कहा जाता है? तो पौधों और जंतुओं के बीच की संयोजी कड़ी किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर होगा युगलीना। अगर संयोजी कड़ियों में बात करते हैं तो युगलीना के अंदर दो तरह की प्रोसेस पाई जाती है। एक तो ये प्रकाश संश्लेषण के द्वारा भोजन का निर्माण करता है, और दूसरा ये है कि छोटे जलीय जीवों यानी कह सकते हैं डायटम्स को और बैक्टीरिया को या छोटे शैवालों को खाता है कौन? युगलीना। जबकि ये प्रोटोजोआ वर्ग का, प्रोटोजोआ संघ का जीव है कौन? युगलीना। और किसके बीच के मध्य की संयोजी कड़ी है? तो आप लोग बड़े अच्छे से समझ गए होंगे, पौधों और जंतुओं के बीच की संयोजी कड़ी कौन है? तो युगलीना। आंसर होगा युगलीना। तो हमने यहाँ पर दो जंतुओं को आ, मतलब समझा, और ये दोनों ही जंतु दो जीवों के बीच के संयोजी कड़ी के रूप में थे। अब हम बात करते हैं पेरीपेटस की। किसकी? तो पेरीपेटस क्या था और ये कैसा संयोजी जीव था? तो इस जीव के अंदर भी दो जीवों के लक्षण थे, एक तो आर्थ्रोपोडा संघ के जीवों के और दूसरे एनेलिडा। अब आप लोगों को आर्थ्रोपोडा संघ के जीव के लक्षण क्या थे? तो आप लोग सभी जानते हैं कि आर्थ्रोपोडा वर्ग के जीवों में क्या है, लेग्स की संख्या कितनी होती है? तो तीन जोड़ी होती है। उनका शरीर कैसा बना होता है? तो ये भी आपको पता है कि जितने भी कीट वर्ग के जीव हैं, और दुनिया में सबसे बड़ा संघ भी कौन है? आर्थ्रोपोडा वर्ग का है। इसमें दस लाख से अधिक प्रजातियाँ मतलब स्पीसीज पाई जाती हैं। और आर्थ्रोपोडा का जो शरीर होता है वो कैल्शियम कार्बोनेट का कवच होता है उसके ऊपर।
और साथ साथ क्या होती हैं, तीन जोड़ी पैर होते हैं और इनका शरीर जो होता है तीन भागों में डिवाइड होता है, सिर, वक्ष और उदर गुहा, एब्डोमेन में कहने का मतलब। और साथ ही साथ आप लोग जानते होंगे एनिलिडा के भी लक्षण पेरीपेटस में थे। ये जो पेरीपेटस था ये लगभग ये भी चौदह पंद्रह करोड़ वर्ष पुराना था, जो कि समुद्र की तली में मिला था। इसका जीवाश्म और पेरीपेटस पाया भी जाता है। तो एनिलिडा के आप लोग सिंपल करेक्टर जानते ही हैं कि जो एनिलिडा वर्ग के जीव हैं उनकी खास बातें क्या, जैसे केचुए को तो आपने देखा ही है, तो मस्कुलर बॉडी होती है टोटली, और साथ ही साथ इसमें एलिमेंट्री कैनाल सिस्टम भी पाया जाता है। तो और तो ये जो उत्सर्जन होता है ये त्वचा के द्वारा करते हैं। और कहने का मतलब इनका शरीर कैसा होता है, सेगमेंटेड होता है, ये भी खास बात है। तो पेरी पेरीपेटस जो जीव था इन दोनों के बीच की संयोजी कड़ी था, इसमें एनिलिडा के भी लक्षण थे और आर्थ्रोपोडा वर्ग के भी लक्षण थे। तो आप लोग जानते हैं आर्थ्रोपोडा का शरीर कैसा खंडयुक्त नखरयुक्त टांगें होती हैं, एंटीना और श्वसन के लिए ट्रेकिया पाई जाती है, यानी जो भी कीट हैं वो श्वसन करते हैं किसके द्वारा, ट्रेकिया के द्वारा। जबकि एनिलिडा के लक्षण में उत्सर्जन किसके द्वारा होता है, तो आपका नेफ्रीडिया होता है। तो दोनों के लक्षण किसमें थे, पेरीपेटस में। चलिए हम नेक्स्ट बात करते हैं इसी में। तो नेक्स्ट बात करते हैं नियोप्लाइना की। और नियोप्लाइना की अगर बात करते हैं तो ये भी एक प्रकार की संयोजी कड़ी है। क्या है, संयोजी कड़ी। तो नियोप्लाइना संयोजी कड़ी है किसके मध्य की, काफ़ी बार प्रश्न पूछा गया नियोप्लाइना के विषय में, कई बार प्रश्न आपके ऑब्जेक्टिव भी बनते हैं और साथ ही साथ डिटेल में जब आप लिखने का आता है संयोजी कड़ी के बारे में तो आप वायरस के बारे में लिखते हैं, ग्लीना के बारे में लिखते हैं, पेरीपेटस के बारे में लिखते हैं, साथ ही साथ नियोप्लाइना के बारे में भी लिखते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं नियोप्लाइना जो जीव था एनेलिडा किसके मध्य की कड़ी, तो यहाँ पर जो बात करते हैं एनेलिडा और मोलस्का के मध्य की कड़ी कौन है, तो आपका आंसर होगा क्या, नियोप्लाइना। क्योंकि एनेलिडा का वर्ग संघ के जो जीव होते हैं उनका शरीर कैसा होता है, सेगमेंटेड होता है, खंडयुक्त होता है। आपने देखा होगा केंचुआ का शरीर कई भागों में खंड में विभक्त होता है, सेगमेंटेड होता है, लगभग 120 खंड पाए जाते हैं। नेफ्रेडिया के द्वारा उत्सर्जन करता है। जबकि मोलस्का, आप मोलस्का के जीवों की बात कर लें, जैसे घोंघा आपने देखा होगा, एक जलीय जीव है, समुद्र में पाया जाने वाला मोस्टली होता है घोंघा आपका। तो कह सकते हैं एनिलिडा और मोलस्का, मोलस्का की खास विशेषताओं की तो इसके ऊपर सबसे बड़ा क्या होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ कवच होता है, यही बात। और इसकी पूरी बॉडी जो मस्कुलर बॉडी होती है उस खोल के अंदर संज मतलब खोल के अंदर पाई जाती है, कहने का मतलब। तो इनका शरीर एनिलिडा का खंडित होता है तथा प्रत्येक तंत्रिका गुच्छा का उत्सर्जी अंग पाए जाते हैं, किंतु मोलस्का की बांध पाद और मेंटल कवच तो आप जानते ही होंगे घोंघा के बारे में, जिसमें मेंटल होता है ऊपरी कवच, पाद उसमें पाए जाते हैं और कवच ऊपरी होता है कैल्शियम कार्बोनेट का बना हुआ।
फिर हम बात कर लेते हैं आर्क्योप्टेरिक्स की। ये भी एक जीवाश्म पक्षी है और ये किसके बीच के मध्य की संयोजी कड़ी है, तो आप लोगों ने बड़े अच्छे से पढ़ा होगा। सरीसृप और पक्षी वर्ग की संयोजी कड़ी कौन है? आर्कियोप्टेरिक्स। इसकी उत्पत्ति कब हुई? तो इसकी खोजी तो एंड्रियास वैगनर ने की थी और कहाँ से की थी तो आप लोगों को पता होगा, जर्मनी की एक खान किया गया था, कहने का मतलब उसको चट्टान से निकाला गया था। तो इसकी जो लंबी पूंछ थी और जबड़ों में दांत थे और साथ ही साथ कशेरुक दंड इसमें लंबी थी और ग्रीवा भी थी। तो ये सारे लक्षण इसमें कशेरुक दंड का पाया जाना मोस्टली कैसा लक्षण है, उसकी पूंछ तक हड्डियों का पाया जाना सरीसृप का लक्षण है। साथ साथ चोंच में दांत का पाया जाना ये भी सरीसृप का लक्षण है। चोंच का पाया जाना पक्षियों का लक्षण है। और <clears throat> कहने का मतलब ये है कि इस पे पंख यानी जो अग्र आंगले वाले हाथ थे, अग्रपात थे, वो मॉडिफाइड हो गए किसमें, फैंस में। ये लक्षण किसका होता है? तो ये पक्षियों का लक्षण होता है। इनके इसके जो इस जो इनमें स्केल्स पाए गए, इस स्केल्स किसका लक्षण है? तो आर्कियोप्टेरिक्स सरीसृप का लक्षण है। स्केल तुमने मगरमच्छ देखा, उसकी ऊपरी त्वचा को देखा होगा तो उस पर बहुत सारी प्लेट जैसी संरचनाएं पाई जाती हैं, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं? मोस्टली हम उसको स्केल्स कहते हैं। तो इनमें स्केल्स भी पाए गए किसमें? अब आपके आर्कियोप्टेरिक्स में। अब आर्कियोप्टेरिक्स की बात करें तो इससे दो ये बीच किसके बीच की संयोजी कड़ी है? तो सरीसृप और पक्षी वर्ग की संयोजी कड़ी कौन है? तो आपका आंसर होगा आर्कियोप्टेरिक्स। चलिए इसी श्रृंखला में हम इसी नेक्स्ट बात करते हैं प्रोटोथीरिया वर्ग की। किसकी? प्रोटोथीरिया वर्ग की। और आप लोगों ने पढ़ा होगा स्तनधारियों के बारे में, तो आपने तीन तरह के स्तनधारी पढ़े होंगे, मैमल्स मतलब एक तो प्रोटोथीरिया पढ़ा होगा, फिर एक मेटाथीरिया पढ़ा होगा, फिर एक आपका जो यूथीरिया, जिसमें आप हम लोग जो, जो कहने का मतलब मांसाहारी जीव हो गए, आपका शेर, चीता, बाघ आदमी हो गया, भैंस, घोड़ा, कुत्ता, बिल्ली, ये सब क्या यूथीरियंस हैं। प्रोटोथीरियंस कौन है? एकेडिना पढ़ा होगा आपने, प्लेटिपस देखा होगा, ये अंडे देने वाले स्तनधारी हैं प्रोटोथीरिया वर्ग के, प्रोटोथीरिया वर्ग के। और आपने पढ़ा होगा मेटाथीरिया के बारे में, जिसमें कंगारू रखा गया, जिसकी जो कंगारू होता है उसके आगे क्या होती है, मार्सुपियम झिल्ली टी होती है, जिसमें वो अपने बच्चे को रखकर उसको मतलब बड़ा करता है। तो उछल कूद करता हुआ कंगारू, तो आप मोस्टली कंगारू पाया कहाँ जाता है तो आप लोग ये भी जानते होंगे, तो कंगारू पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया में। तो जो कंगारू होता है मेटाथीरिया वर्ग का। तो हम यहाँ पर जो बात करने वाले हैं प्रोटोथीरिया, जो प्रोटोथीरियन की उत्पत्ति कैसे हुई, तो ये किसके बीच की संयोजी कड़ी है? तो प्रोटोथीरिया वर्ग के स्तनीय सरीसृप और स्तनियों के बीच की संयोजी कड़ी है। किसके मध्य की संयोजी कड़ी है? तो आप बड़े अच्छे से जान लीजिए। तो ये स्तनीय और सरीसृप के बीच की संयोजी कड़ी कौन है? तो आपका प्रोटोथीरिया। इसमें सरीसृप माने रेप्टाइल्स के भी लक्षण, जो रेंगने वाले क्रीपिंग एनिमल जैसे कछुआ हो गया, जैसे आपका स्नेक हो गया मतलब सर्प हो गया, और साथ ही साथ क्रीप करने वाले आप छिपकली तो जानते ही होंगे, मगरमच्छ तो जानते ही होंगे, तो सरीसृप हैं। तो इनकी त्वचा कैसी होती है? स्केल्स पाए जाते हैं त्वचा पे, खुरदरी होती है त्वचा, मतलब हड्डियाँ पाई जाती हैं। ये सरीसृप के लक्षण हैं। स्तनधारियों के तो आप जानते ही हैं, चार हाथ पैरों से ये मूवमेंट करते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान तक, साथ ही साथ ये बच्चों को दूध पिलाते हैं। सबसे बड़ा लक्षण तो स्तनियों का क्या है, मैमल्स का क्या लक्षण है कि अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं, जबकि सरीसृप क्या देते हैं, अंडे। कछुआ क्या देता है, अंडे देता है। तो प्रोटोथीरिया वर्ग में किसके दोनों के लक्षण थे, किसके लक्षण थे? सरीसृप और स्तनियों के बीच की संयोजी कड़ी। फिर स्तनियों की बात, ये दुग्ध मतलब दूध पिलाते हैं इनके बच्चे जो होते हैं प्रोटोथीरिया वर्ग के, जैसे आपका प्लेटिपस हो गया, टेकीग्लासस, ऑर्निथोराइंकस और टेकीग्लासस, वही एकेडिना को बोलते हैं टेकीग्लासस और ऑर्निथोरिंकस को बोलते हैं प्लेटिपस। तो दोनों एग्जाम्पल बहुत महत्वपूर्ण है और एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। टेकीग्लासस और ये प्रोटोथीरिया वर्ग का है, और ऑर्निथोरिंकस इसे बोलते हैं प्लेटिपस। चलिए ये तो बात आप समझ गए, प्रोटोथीरिया किसके मध्य की संयोजी कड़ी है, तो सरीसृप स्तनियों के बीच की संयोजी कड़ी है। और ऐसा माना जाता है कि प्रोटोथीरिया वर्ग से ही आपके सरीसृप बने और साथ ही साथ स्तनधारी भी बने। avsheshi ango se praman, अब बड़ा ही अच्छा और प्यारा सा यहाँ पर जो प्रश्न है आपका, एविडेंसेस ऑफ वेस्टिजियल ऑर्गन। तो अवशेषी अंग क्या है? ऐसे अंग जो हमारे शरीर में पाए जाते हैं जिनका कोई वर्क नहीं, लेकिन ये संरचनाएं कभी हमारे पूर्वजों में अधिक विकसित रहीं। अवशेषी अंग किसे कहते हैं? ऐसे आर्गन जो मतलब नॉन फंक्शनल है आज के समय में, उनका कोई रोल नहीं बॉडी में, फिर भी वो पाए जाते हैं, लेकिन ये संरचनाएं कभी हमारे पूर्वजों में कार्य के आधार पर अधिक विकसित रहीं। ऐसे अंगों को हम क्या बोलते हैं? अवशेषी अंग। अब आप स्टूडेंट बड़े अच्छे से परिभाषा को समझे होंगे। अवशेषी अंग इन्हें हम अंग्रेजी में कहते हैं वेस्टिजियल ऑर्गन, या इसी को कहा जाता है non functional organ. Non functional means होता है ऐसा अंग जिसका कोई कार्य ना हो। तो ये संरचनाएं जो थी हमारे कभी पूर्वज, जो एक दो पीढ़ी आपके बाबा परदादा या उनसे भी पीछे, जैसे आप हम लोग अवतरित किससे हुए हैं, तो एप, मानव, बंदर, लंगूर इनसे हुए हैं। तो इनकी शरीर पर संरचना पे आपने बाल देखे होंगे। अब वो जब हम जंगल में थे तो हम लोगों को सर्दी भी वगैरह इन सबको झेलना पड़ता था, सभी मौसम की ड्रास्टिक कंडीशंस को, और सर्दी होती थी तो बाल उन लोगों के लिए ज़्यादा ज़रूरी थे। लेकिन ये धीरे धीरे लक्षण कैसा कम होता चला आया, लेकिन बाल आज भी पाए जाते हैं मनुष्य में। ये हमारा कैसा अंग है? अवशेषी अंग है। तो इसी तरीके से मानव शरीर में लगभग लगभग या मनुष्य में लगभग हंड्रेड ऐसे ऑर्गन हैं, कह सकते हैं हंड्रेड ऐसे अवशेषी अंग हैं आपके शरीर में जो पाए जाते हैं, मुफ्त में पाए जाते हैं, जिनका रोल बॉडी में कुछ नहीं होता है, लेकिन पाए जाते हैं। अगर हम इनकी बात करते हैं, अवशेषी अंगों की बात करते हैं, तो आपने पढ़ा होगा बर्मी फ्रॉम अपेंडिक्स, या जो आपकी बड़ी जो आंत होती है उस पर एक संरचना लगी होती है, थोड़ा ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे बोलते हैं कृमि रूप प्रसेचिका, या इसी को कहा जाता है वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स। और जब अपेंडिसाइटिस होता है तो इसमें बहुत भयंकर दर्द होता है कृमि रूप प्रसेचिका में, तब इसका सबसे अच्छा इलाज ही होता है कि उसे ऑपरेट करके डॉक्टर सर्जरी के द्वारा निकाल देते हैं और दर्द बंद हो जाता है। फिर आपने दे, देखा होगा अर्धचंद्राकार झिल्ली एक आंख के पास में पाई जाती है जिसे बोलते हैं निमेशक पटल। क्या बोलते हैं? ये कैसा अंग है? तो आपका अवशेषी अंग है। तो आपकी वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स हो गई। और निमेशक पटल को अंग्रेजी में बोलते हैं निक्टेटिंग मेम्ब्रेन, निक्टेटिंग मेम्ब्रेन। और आंख के पास में अर्धचंद्राकार जो झिल्ली पाई जाती है या संरचना पाई जाती है उसका शरीर में कोई रोल नहीं है, ये मुफ्त में पाई जाती है। पूंछ का पाया जाना, मनुष्य आज इतना बड़ा हो गया है, पहले मनुष्य जब हम लोग बंदरों से अवतरित हुए तो बंदरों के पूंछ पाई जाती है, तो लेकिन पूंछ में हड्डियां भी पाई जाती हैं क्योंकि ये मूवमेंट करते हैं। और हमारे पूर्वज क्या रहे तो बंदर वगैरह रहे, तो उनके में ये रोल था, कहने का मतलब रोल था बॉडी पॉस्चर्स को संतुलन में लाने के लिए। तुमने देखा होगा बंदर, लंगूर बंदर देखा होगा स्टूडेंट्स, और वो जो एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर जाता है, अगर बीच में वो बैलेंस नहीं बना पाता है तो पूंछ के द्वारा रिटर्न उसी पेड़ पर आ जाता है। कहने का मतलब आप समझे होंगे। लेकिन आज भी मनुष्य के पूंछ पाई जाती है, लेकिन दो तीन हड्डियाँ पाई जाती हैं पूंछ की। तो ये कैसा अंग है? अवशेषी अंग है। तो आप समझे होंगे। कर्ण पल्लों की पेशियाँ, कान के ऊपर पेशियों का बनना, ये भी अवशेष अंग का एग्जाम्पल्स है, अवशेषी अंग का एग्जाम्पल्स है। साथ ही साथ अगर हम बात कर लेते हैं अक्कल दाढ़ की, तो अक्कल दाढ़ क्या होता है ये आप लोग बड़े अच्छे से जानते होंगे। तो हम लोगों ने पढ़ा कृमि ग्रुप प्रशेषिका के बारे में, निमेशक पटल के बारे में, पूंछ के बारे में, टेल मतलब टेल के बारे में पढ़ा। कर्णपल्लों, कान पर पाई जाने वाली पेशियां कर्णपल्लों पेशियां कहलाती हैं। हमारे पूर्वजों में जैसे जानवरों में जो जानवर होते हैं वो कानों को हिला सकते हैं, इसीलिए उन्हें कहा जाता है कर्णपल्लों की पेशियां। ये किसी किसी मनुष्य में हो जाती हैं कर्णपल्लों पेशियां। और साथ ही साथ अक्कल दाढ़ आप लोग जानते होंगे, विजडम टीथ जो सबसे लास्ट में जमती है वो कौन होती है? विजडम टीथ। और इसका शरीर मतलब इसका दांतों के खाना खाना खाने में कोई विशेष रोल नहीं है, काटने चीरने फाड़ने में, लेकिन ये मुफ्त में पाई जाती पाई जाने वाली संरचना है। और जो मनुष्य मतलब अक्कल दाढ़ जिसे बोलते हैं विजडम टीथ, तो ये क्या है? अवशेषी अंग है। क्या है? मनुष्य में त्वचा पर बाल, और मनुष्य की त्वचा पर बाल जानते हो, अगर बाल ना हो तो कोई दिक्कत होगी, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, आप आराम से जिएंगे, कोई समस्या हो। लेकिन बस ये है थोड़ा सा आप लोग सभी जानते हैं कि बालों से थोड़ा सुंदरता बढ़ जाती है। इस तरीके की अगर बात की जाए तो बाल ना हो तो अच्छा नहीं लगेगा व्यक्ति, सभी लोग जानते हैं स्टूडेंट्स। चलिए क्या बात करते हैं, चलिए हैं आगे बात करते हैं। ये अंग पूर्वजों में, ये अंग जो थे अवशेषी अंग पूर्वजों में अधिक विकसित रहे, और ये क्या हमको बताते हैं, ये जैव विकास में हमें ये बताते हैं ये संरचनाएं हमारे पूर्वजों में कभी अधिक विकसित रहीं। तो यहाँ से जैव विकास का प्रमाण मिलता है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।